हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे NI Act में 2018 में लाए गए संशोधन के बारे में, यानी कि इस संशोधन में कौन से नए प्रोविजन जोड़े गए हैं और उन प्रोविजन का क्या इफेक्ट होगा, इस बारे में इस वीडियो में पूरी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो नया Amendment लाया गया है जिसको the negotiable instrument amendment act 2018 कहा गया है, इसको प्रेसिडेंट की 2 अगस्त 2018 को स्वीकृति प्राप्त हुई है और जो नोटिफिकेशन है इसमें जारी होगा, उस गजट में नोटिफिकेशन अनुसार ये अलग अलग स्टेट्स में या उसके अनुसार ये लागू हो जाएगा। अब इसके इफेक्ट क्या क्या है, इसमें क्या संशोधन किया गया है वो देखते हैं। तो जो Amendment Act है उसके द्वारा 2018 में NI Act में दो नए प्रोविजन जोड़े गए। पहला तो है 143A और दूसरा है 148। आपको ध्यान हो तो NI Act में पहले 147 यानी 147 ही सेक्शन थे, उसके बाद में कोई सेक्शन नहीं था, एक नया सेक्शन उसके बाद में जोड़ा गया। अब NI Act में कुल मिला के 148 यानी कि 148 सेक्शन हो गए हैं। जो 148 सेक्शन है वो अपील से रिलेटेड है और 143A है वो जो ट्रायल्स है उनसे रिलेटेड है। अब इसमें नया क्या है, दोनों जो सेक्शंस है 143 और 148, 143A एंड 148, इन दोनों नए सेक्शंस में कंपनसेशन को जोड़ा गया, इंटरिम कंपनसेशन। यानी कि होता क्या था कि जब नए कोई वाद दायर किया जाता था 138 का, तो जो रेस्पोंडेंट है यानी कि जिसने चेक बनाया है वो उसको वहाँ पर एक बार बयान करवा लेता है, फिर उसको डीले करने की कोशिश, जितना हो सके उतना डीले करने की कोशिश करवाता था। यानी एक बार बेल करवा दी, उसके बाद में जितना हो सके उसको डीले करो, और जो जो होल्डर था, चेक का होल्डर जिसने कंप्लेंट की है, वो उसके पेंडेंसी के कारण परेशान होता रहता था। तो इसको लेके और जो कार्यवाही है उसको तेज चलाने के लिए एक इंटरिम कंपनसेशन की बात इसमें रखी गई है, जिसमें दोनों दोनों नए provisions यानी कि 143A जो है वो ट्रायल के दौरान इंटरिम कंपनसेशन को बात करता है और 148 जो अपील में इंटरिम कंपनसेशन के लिए बात करता है। दोनों के लिए अलग अलग प्रोविजन बना दिए गए। अब चलिए इनमें बात करता है कि 143A क्या कहता है। 143A जो है उसने कोर्ट को ये डिस्क्रिशन पावर दिया है, ये मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि जब सेक्शन हमको देखते हैं तो उसमें यूज वर्ड किया गया है मे ऑर्डर, यानी कि ये शैल ऑर्डर नहीं है, मे ऑर्डर यानी कि कोर्ट का डिस्क्रिशन पावर है कि वो इंटरिम रिलीफ दे या ना दे। लेकिन अगर वो देता है तो किस स्टेज पे दे सकता है, तो दो स्टेज बताई गई है कि एक ऑन प्लीड नॉट गिल्टी, यानी कि जब एक्यूज को कोर्ट में लाया जाता है या कोर्ट में हाजिर होता है, तो हम जब समरी ट्रायल की बात करते हैं तो उसमें आरोप सारांश सुनाया जाता है कि आप पर यह आरोप है कि आपने चेक दिया और वो बाउंस हो गया, इसलिए आप पर 138 का हम जो आरोप है वो आप पे बनता है। ये आरोप सुना, सुनाया जाता है। अगर वो आरोप सारा सुनने के बाद में कहता है कि नहीं मैं गिल्टी नहीं हूँ, यानी कि मैंने ये अपराध नहीं किया, मैंने जो चेक है वो नहीं दिया था, सिग्नेचर मेरा नहीं था, यानी कि वो अपना पक्ष रखना चाहता है, वो यह कहता है कि उस पर 138 का जो केस है वो नहीं बनता है और वो पैसा देना नहीं चाहता है, उस स्टेज पर न्यायालय उसको इंटरिम कंपनसेशन देने का आदेश कर सकती है। या जब हम, अ, समरी ट्रायल में नहीं है, रेगुलर ट्रायल में है, तो जब चार्ज फ्रेम किया जाता है तब उस पर कंपनसेशन यानी इंटरिम कंपनसेशन का आदेश किया जा सकता है। और अब ये इंटरिम कंपनसेशन कितना हो सकता है, बात ये आती है इंटरिम कंपनसेशन कितना हो सकता है। इंटरिम कंपनसेशन जो अमाउंट है वो चेक अमाउंट की अधिकतम 20% तक हो सकती है। यानी कि मान लीजिए किसी ने चेक 1 लाख रुपए का दिया है, जब उसके खिलाफ कंप्लेंट की जाती है और वो प्ली गिल्टी नहीं करता है, तब उसको अगर न्यायालय अगर आदेश नहीं देना चाहता कंपनसेशन का तो ना दे, लेकिन अगर आदेश देता है तो वो अधिकतम 20% यानी 1 लाख का चेक है तो 20,000 रुपये तक के लिए इंटरिम कंपनसेशन का आदेश कर सकता है। ये बात हो गई। अब सवाल आता है, सबसे ज़्यादा ये जब Amendment आया तो सबसे पहले दिमाग में सवाल आता है कि ये Amendment लागू कब से है, क्योंकि डेट तो कुछ है नहीं। क्या ये जो कोर्ट में केस पेंडिंग है उनका क्या होगा? तो इसको वापस हम एक बार देखें, जो 143 ए का जो, अ, सब सेक्शन 1 का ए और बी क्लॉज है, इसमें देखें कि प्लीज नॉट गिल्टी स्टेज 1 और दूसरी है फ्रेमिंग ऑफ चार्ज। ये दोनों स्टेज निकल चुकी है। मान लीजिए एक्यूज आया ही नहीं, पहली बार एक्यूज आता है वो जमानत करवा देता है, अपने बेल बॉन्ड पेश कर देता है, उसके बाद में वो प्ली गिल्टी नहीं करता है, तब ऑर्डर कर, आदेश कर सकता है या उस पर चार्ज फ्रेम हो उस पर वो, अ, जो इंटरिम कंपनसेशन का आदेश कर सकता है। लेकिन इसकी बाद में स्टेज क्या, जैसे कि बाद की स्टेज, कुछ केसेस ऐसे हैं जिनमें एविडेंस की स्टेज आ चुकी है, यानी कि कंप्लेनेंट अपना एविडेंस करवा दिया है, उसकी जीरा चल रही है, तब क्या, अब तो वो चूंकि जो स्टेज थी वो निकल चुकी है। अब चूंकि स्टेज निकल चुकी है तो जहां तक मैं समझता हूं, क्योंकि अभी तक इसमें हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के कोई आदेश नहीं आए हैं, इसीलिए अभी तक स्थिति क्लियर नहीं है। जो हम एक्ट के अनुसार इसमें जो डेफिनेशन करेंगे, जो हम एक्ट के अनुसार इसको इंटरप्रिटेशन करेंगे, वो ये है कि on the stage of framing of charge, यानी चार्ज फ्रेम होने के दौरान ही वो ऐसा इंटरिम कंपनसेशन कर सकता है। स्टेज चेंज हो गई है, यानी कि अगर एविडेंस स्टेज आ गई है तो उस पर ये कंपनसेशन की लागू नहीं होता। यानी कि अगर मान लीजिए आपने कोई अगर कंप्लेंट पेश कर ली है और एक्यूज अभी तक हाजिर नहीं हुआ, एक्यूज आ जाता है, आज की तारीख में आ जाता है और जैसे ही उसको फ्रेम होता है चार्ज, आप कोर्ट को कह सकते हैं कि इसके खिलाफ interim compensation का आदेश करें, क्योंकि अभी तक फ्रेमिंग ऑफ चार्ज या उसने प्ली गिल्टी नहीं किया है, इसलिए इसके खिलाफ ये आदेश किया जा सकता है। लेकिन मान लीजिए आपने अगर कंप्लेंट कर दी है और एविडेंस की स्टेज आ चुकी है, तो मैं जहाँ तक समझता हूँ वहाँ पर ये interim compensation ट्रायल के दौरान अब नहीं किया जा सकता। लेकिन जैसे ही हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का कोई आदेश आता है तो उसमें आपको अपडेट जरूर करूंगा मैं। अब बात हो गई ये कंपनसेशन 20% तक दिया जाएगा, लेकिन मान लीजिए अगर जो एक्यूज है, जो अपराधी था, जिसने अभियुक्त था, वो एक्यूटल हो जाए, यानी कि वो बरी हो जाता, तब क्या? उसने तो 20,000 दे दिए। अब ये जो 20,000 अमाउंट थी ये न्यायालय चाहे तो अपने पास रख सकता था और न्यायालय कंपनसेशन को कंप्लेनेंट को दिला सकता है, यानी जिसने वाद किया है, जो जिसने केस किया है उसको दिलवा सकता है। अब केस दे दिया, अब क्या, अब उससे पैसे कैसे वसूल करोगे? जैसे कि मैंने आपको चेक दिया, आपने मेरे खिलाफ केस लगा दिया, मैं अपेयर हुआ, मुझे 20,000 का अधिकतम 20,000 दिया जा सकता है, तो मुझ पर 20,000 रुपये का जो कंपनसेशन वो दिया गया, मैंने 20,000 जमा करवा दिए, वो आपको रिलीज हो गए, यानी आपको दे दिए गए। अब जब फाइनल डिसीजन हुआ तो पता चला कि मैंने तो कोई 138 का मुकदमा बनता ही नहीं है, मैं फ्री हो गया, मैं यानी कि मैं बरी हो गया हूँ, बाइज्जत बरी हो गया हूँ। तो अब क्या, अब मैं अपने 20,000 रुपये कैसे लूँगा? मुझे ये अधिकार होगा कि मैं आपसे जो कोर्ट है वो कंप्लेनेंट को फिर से जो 20,000 रुपये दिए थे वो विद इंटरेस्ट, अब इंटरेस्ट कितना, जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने उस साल के लिए, जैसे कि आज देते हैं तो आज एक साल केस चला तो इस साल का जो 12 महीने का जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो इंटरेस्ट बताया है, जो नहीं ब्याज दर बताई है, उस ब्याज दर पर मुझे जितने समय तक आपके पास पैसा रहा है, जब मैंने पैसा आपको दिया उससे लेकर जब तक मुझे मिलेगा तब तक वह ब्याज के साथ में चुकाना पड़ेगा। जो कंप्लेनेंट है वो ब्याज के साथ में वापस अभियुक्त को जो बरी हो गया उसको पैसा वापस रिटर्न करेगा। अब ये तो हो गई कितने दिन में दिया जाएगा। अभी जैसे कि आदेश कर दिया जाए कंपनसेशन को, उसका 60 दिन के अंदर आपको कंपनसेशन देना होगा। 60 दिन में नहीं देता हो तो अगर जो एक्यूज है वो कहता है कि मैं इस कारण से पैसे जमा नहीं करा पाया, तो उसको 30 दिन और दिए जाएंगे, यानी कि एक्यूज को अधिकतम 90 दिन का अवसर दिया जाएगा पैसे जो interim compensation है वो देने के लिए। अब हम बात करते हैं जो पैसा अगर 90 दिन में नहीं दिया, अब जो हमारा नया बात आ जाती है कि अगर 90 दिन में नहीं दिया तो क्या करोगे। 90 दिन में नहीं देता है तो फिर जो जुर्माने की जो राशि है, जो हम जैसे कि जुर्माना किसी पे लगाया जाता है तो जुर्माने की राशि के लिए भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 421 में उसके प्रोविजन बताए बताए गए हैं। अब वो जुर्माने की रकम के रूप में उसको वसूल किया जा सकता है। जैसे कि मान लीजिए मुझ पर बीस हज़ार रुपये का जुर्माना लगा दिया गया, मुझ पर बीस हज़ार रुपये का इंटरिम कंपनसेशन का मेरे खिलाफ आदेश किया गया, जो कि मैंने एक लाख रुपये का चेक दिया था। अब मुझसे बीस हज़ार मैंने नब्बे दिन में नहीं चुकाया, तब क्या? तब न्यायालय मेरे खिलाफ 421 के अनुसार दंड प्रक्रिया संहिता के अनुसार मेरे खिलाफ कार्रवाई कर सकती है, उसको जुर्माने की रकम के रूप में वसूल किया जा सकता है। अब जुर्माने की रकम कैसे वसूल की जाएगी, इसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाया है, आप उसको ज़रूर देखें। और मान लीजिए कंपन इंटरिम कंपनसेशन दे दिया, हमने बात की थी इक्विटल पे। अगर इक्विटल नहीं होता, मैं यानी कि बरी मैं नहीं होता हूँ, बरी होता हूँ तो मुझे वापस पैसा मिलेगा ब्याज के साथ। अगर मैं बरी नहीं होता हूँ और मुझ पर एक लाख का जो चेक था उस पर छः महीने की सज़ा और डेढ़ लाख रुपए तक का जुर्माना या कंपनसेशन का मुझे आदेश किया गया, तब क्या होगा? तब जो अमाउंट बीस हज़ार मैंने पहले दी थी वो डेढ़ लाख रुपए में से माइनस कर दी जाएगी, यानी कि मुझे एक लाख तीस हज़ार रुपये अभी न्यायालय में फिर से जमा कराने होंगे या जैसा न्यायालय ने आदेश किया है मुझे वैसा करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये तो हो गई चीज़ सेक्शन 143 ए के साथ जो provisions है, यानी कि कंपनसेशन आदेश किया जा सकता है, कंपनसेशन 20 परसेंट अधिकतम 20 परसेंट तक का हो सकेगा। कंपनसेशन दे देता हूँ और मैं इक्विटल हो जाता हूँ तो मैं वो 20 परसेंट जो राशि मैंने जमा करवाई थी वो मैं ब्याज विद इंटरेस्ट मैं वापस ले सकता हूँ, मुझे वापस दिलाया जाएगा। लेकिन अगर मैं बरी नहीं होता और कन्विक्शन हो जाता है तो जो न्यायालय ने मुझ पर जुर्माने का आदेश किया, मान लीजिए एक लाख का था और उस पर मुझे न्यायालय ने डेढ़ लाख का जुर्माना किया, तो डेढ़ लाख में से वो बीस हज़ार रुपये वापस माइनस कर दिए जाएंगे। तो ये तो है 143 ए। अब जो 148 है वो बात करती है अपील के दौरान इंटरिम कंपनसेशन के लिए। अब अपील के दौरान इंटरिम कंपनसेशन क्या, मान लीजिए कोई व्यक्ति कन्विक्शन हो गया, जैसे मैंने कहा कि मैंने एक लाख का चेक दिया था और मुझे न्यायालय ने दोषी करार करते हुए छह माह का कारावास और डेढ़ लाख रुपए का जुर्माना मुझ पर इम्पोज कर दिया। अब क्या, मैंने अपील करी, बीस हज़ार मेरे पहले जमा किए हुए थे क्योंकि मुझे पहले बीस हज़ार देने का आदेश न्यायालय ने आदेश कर रखा था, अगर किया हुआ है तो बीस हज़ार का मान लीजिए किया हुआ है। अब मैं उसकी विरुद्ध अपील कर देता हूँ, यानी कन्विक्शन के विरुद्ध अपील कर देता हूँ, तो अब क्या होगा? तो अपीलेट कोर्ट को भी यह पावर दी गई है कि वो उसका डिस्क्रिप्शन पावर है कि वो मुझ पर इंटरिम कंपनसेशन और लगाए। अगर लगाएगी तो कितना लगाए? अब यहाँ पर थोड़ा चेंजेस है। यहाँ पर जो वर्ड यूज किया गया है कि मिनिमम ट्वेंटी परसेंट किस अमाउंट का, जो मुझ पर जो जुर्माना लगाया गया था उसका, चेक अमाउंट का नहीं, जो जुर्माना लगाया था उसका, यानी कि जैसे कि अभी मैं एक केस चला रहा हूँ कि एक लाख रुपए तक का मैं चेक दिया तो मुझे ट्रायल कोर्ट अधिकतम बीस हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगा सकती थी। लेकिन अब क्या हुआ, अब मुझे कन्विक्शन हो गया, मुझ पर डेढ़ लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया, मैं अपील करता हूँ तो डेढ़ लाख का मिनिमम बीस परसेंट, यानी मिनिमम अगर न्यायालय लगाती है, interim compensation दिलवाती है तो मिनिमम बीस परसेंट, यानी कि मिनिमम डेढ़ लाख का मिनिमम बीस परसेंट होता है तीस हज़ार रुपये, यानी कि तीस हज़ार तो कोर्ट मुझ पर इम्पोज करेगी ही interim compensation, उससे ज़्यादा भी कर सकती है, हंड्रेड परसेंट भी कर सकती है। अगर अपीलेट कोर्ट चाहे तो वो कह सकती है कि आपके विरुद्ध जो डेढ़ लाख रुपए का जुर्माना है, छः महीने की सज़ा दी थी, डेढ़ लाख का जुर्माना लगाया, वो डेढ़ लाख रुपए आप पूरे पूरे जमा कराओ, वो भी कह सकती है, नहीं तो मिनिमम बीस परसेंट तो है ही। अभी बीस परसेंट हो गया, तो अब मैंने जो पहले बीस परसेंट जमा कराया था एक लाख रुपए का, यानी कि बीस हज़ार रुपये जमा करवाया था, उसका क्या? तो ये जो बाद का जो अपीलेट कोर्ट आदेश करेगी interim compensation का, वो ट्रायल कोर्ट के आदेश के अलावा होगा, यानी उसके साथ में बढ़ाएगा, यानी कि जो बीस हज़ार दिया था और जो अपीलेट कोर्ट ने किया वो दोनों जुड़ जाएंगे। बीस हज़ार तो दिया वो दिया ही है, अब अपीलेट कोर्ट कहती है कि आप बीस परसेंट और दो, यानी तीस हज़ार और दो। ऐसा नहीं है कि तीस हज़ार में से बीस हज़ार माइनस हो जाएंगे, नहीं, आपको बीस हज़ार दिए वो तो दिए ही हैं, आपको तीस हज़ार और देने पड़ेंगे। यानी कि डेढ़ लाख पे जब न्यायालय ने आदेश किया, मुझ पे जुर्माना हो गया डेढ़ लाख रुपए का, मैंने अपील की, अपील का जब जो जुर्माना था उसका न्यायालय ने बीस परसेंट कर दिया, मान लीजिए मिनिमम हम मान के चल रहे हैं बीस परसेंट, मान लीजिए तीस परसेंट करता है, बीस आप हम मान लेते हैं बीस परसेंट करता है, यानी तीस हज़ार रुपये का जुर्माना, तो मुझे अपीलेट न्यायालय में वो फिर से तीस हज़ार रुपये और जमा कराने पड़ेंगे, यानी कि मेरी जेब से निकल गए पचास हज़ार रुपये, बीस हज़ार पहले, तीस हज़ार अब। तो वो इन एडिशन है, वो उसको माइनस नहीं करता, वो in addition to trial court में जो interim compensation दिया था उसके अलावा उसके एडिशन में है, इसीलिए वो अलग से दिया जा सकता है। अब ये तो हो गई। अब जैसे कि इसमें जो अपीलेट कोर्ट में वो मिनिमम दिया गया, अपर लिमिट इसमें नहीं दी गई, तो यानी कि न्यायालय उसको हंड्रेड परसेंट तक भी उससे कंपनसेशन दिलवा सकती है। अब इसकी स्टेज क्या होगी, जैसे कि हमने पहले बात की थी ट्रायल कोर्ट में तो at the time of plea of guilt, plea not guilty या फ्रेमिंग ऑफ चार्ज इसका आदेश किया जाता है, लेकिन अपीलेट कोर्ट में ऐसा कोई भी समय नहीं दिया गया। यानी कि अब ये मान लें स्थिति बड़ी धुंधली हो गई है कि मान लीजिए मैं अभी मेरी जो अपील है वो पेंडिंग चल रही है, दो साल से पेंडिंग है, तो अब उस दो साल से पेंडिंग अपील का क्या किया जाएगा, उसमें क्या कंपनसेशन आदेश किया जा सकता है? तो अभी अगर हम सेक्शन को देखें जो 148 कहता है, उसमें किसी भी स्टेज पे कर सकता है, वो स्टेज उन्होंने डिफाइन नहीं की है, तो यानी कि अगर दो साल से आपकी अभी अभी भी पेंडिंग है तो भी किया जा सकता है। अब इसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और ऑनरेबल जो हाई कोर्ट्स हैं उनके जो आदेश आएंगे उनके अनुसार डिसाइड होगा कि अपीलेट कोर्ट कब इसका जो इंटरिम कंपनसेशन है वो आदेश कब कर सकती है, क्योंकि अभी धुंधली तस्वीर है। सिर्फ एक्ट को देखें, Amendment को देखें तो वो कभी भी किया जा सकता है। मान लीजिए फाइनल हियरिंग में भी आ चुका है तो भी अपीलेट कोर्ट interim compensation का आदेश कर सकती है और जो एक्यूज है उसको interim compensation देना पड़ेगा, भले ही उसकी अपील आज की तारीख में भी उसने जैसे मान लीजिए 2016 में को अपील पेश कर रखी है और वो आज भी पेंडिंग चल रही है, तो न्यायालय आज भी, अपीलेट न्यायालय आज भी उसको खिलाफ इस सेक्शन के अनुसार तो पेश जो interim compensation का आदेश कर सकती है। अब बात आई कितने दिन में देना होगा, वही सेम साठ दिन के अंदर उसको चुकाना होगा। साठ दिन में अगर नहीं दे पाता है एक्यूज तो वो एक्स्ट्रा तीस दिन और दिए जाएंगे, यानी कि टोटल नब्बे दिन के अंदर उसको जो interim compensation अपीलेट कोर्ट आदेश करती है वो देना होगा। अब सेम अगर वो एक्विटल हो जाए तो वही बात है, उसको जो उसने interim compensation दिए थे दोनों मिलाकर ट्रायल कोर्ट के और हाई कोर्ट के, ट्रायल कोर्ट के और अपीलेट कोर्ट के, दोनों उसको रीपे किए जाएंगे, वो भी ब्याज के साथ में। ब्याज कितना, वही रिजर्व बैंक द्वारा जो तय किया गया है वही ब्याज उसको दिया जाएगा और उसको अधिकतम नब्बे दिन जो दिए जाएंगे, और नहीं देता है तो वही उसकी जो रिकवरी होगी वही जुर्माने के रूप में रिकवरी की जा सकती है। अब ये तो हो गया, ये जो पूरा प्रोसेस था, ये जो नया Amendment आया, ये कंप्लीट Amendment ये है आया है।